राज्य के सार्वजनिक मंदिरों को लेकर बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड ने एक महत्वपूर्ण फैसला लिया है। इसके तहत सभी सार्वजनिक मंदिरों को रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। जिन लोगों ने अपने घरों में मंदिर बनवाया है और उसके दरवाजे बाहरी लोगों के लिए खोल रखे हैं, उन्हें भी अब बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड से मंदिर का रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और अपनी आय का चार फीसदी टैक्स देना होगा। बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड ने विशेष अभियान चलाकर दिसंबर महीने से मंदिरों के रजिस्ट्रेशन करवाने का फैसला लिया है। बोर्ड ने इसके लिए सभी जिलों के जिला अधिकारियों से गैर रजिस्टर्ड मंदिरों की सूची मांगी है। जिला अधिकारियों से सूची मिलते ही रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया जाएगा। इसके बाद सभी मंदिरों को अपनी कुल आय का चार फीसदी टैक्स धार्मिक न्यास बोर्ड को देना होगा। बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड के मुताबिक राज्य कुल छियालीस सौ रजिस्टर्ड मंदिर हैं। इन मंदिरों के अलावा बड़ी संख्या में राज्य में ऐसे बड़े और प्रमुख मंदिर हैं जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, जिसकी वजह से वे टैक्स भी नहीं देते हैं। धार्मिक न्यास बोर्ड के सदस्य Mahant Vijay Shankar Giri ने बताया कि सार्वजनिक और निजी मंदिर को लेकर स्थितियां स्पष्ट हैं। वैसे मंदिर जहां बाहरी लोग पूजा करने आते हैं वे सार्वजनिक मंदिर माने जाएंगे, भले ही मंदिर किसी व्यक्ति के घर की चार दीवारी के अंदर क्यों ना हो। ऐसे मंदिरों को सार्वजनिक मंदिर माना जाएगा और टैक्स भी देना होगा। प्रत्येक सार्वजनिक मंदिर को धार्मिक न्यास बोर्ड में पंजीयन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन के बाद बोर्ड को कुल आय का चार प्रतिशत टैक्स भी देना होगा। इस निर्णय के बाद इसका विरोध भी शुरू हो गया है। कई लोगों का कहना है कि उन्होंने अपने लिए घर में मंदिर बनवाया, इसमें यदि आसपास का कोई व्यक्ति या महिला पूजा अर्चना के लिए आए तो क्या हमें टैक्स देना होगा या उन्हें मना कर देना होगा? यह कैसे संभव है? ऐसे मंदिरों को भी टैक्स के दायरे में लाना कहां तक उचित है? जो बड़े मंदिर हैं उनका संचालन ट्रस्ट के माध्यम से होता है। इन मंदिरों की कुल आय का आकलन कैसे करेंगे? धार्मिक न्याय बोर्ड टैक्स की राशि का इस्तेमाल किन कामों में करेंगे?
इस पर भी अभी कोई कुछ नहीं बता पा रहा। हालांकि यह नियम नया है, इसे लेकर पहली बार धार्मिक न्यास बोर्ड सख्त दिख रहा है, वह भी तब जब पिछले दो साल में कोरोना के कारण मंदिरों की आय में काफी कमी आई है। महंगाई भी काफी तेजी से बढ़ रही है। इसी के साथ हम आज की खबर को समाप्त करते हैं। इसे पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।